अंग्रेजी में कहावत है हेल्टी ज्वेल्ट अर्थात सेहती पुंजी लिकिन आज की इस विजी और भागदोर्वरी जिन्दगी पर नज़र डाने उस बेश कीमती पुंजी बोलेकर लोग लापरवा हो रहे ज्यादा काम होने के कारण तनाव और कई तरही की सारीलिक परिशानियों से लोग घ्रे रहते हैं ऐसे में लोग अपनी हेल्थ को ही नजर अंदाज करते जा रहे हैं नतीजा सबकुछ पाकर भी लोग खुस नहीं रहन से हैं खान पान और साब सफाई के तोड़ तरीकों पर द्हां देकर तंद्रुष्ती और फिटनेश को अपनी जिन्दगी में सामिल कर सकते हैं बहतर सेहत सवच्ता और फिटनेश हमें बीमारियों से दो रखते हैं हेल्थी लाइफ जीना चाहते हैं तो आपकी जिन्दगी में इन तीनों का होना बेहर शरूरी है सारे ग्रूप स सवस्त रहने के लिए एक्टिव रहना जरूरी है महनत करते हुए शरीर का द्यान रखना ही अपने आप में योग है इसलिए अपनी जीवर सेदी को सरव बनाए ना कि बोजू मशीनों पर पूरी तरह निर्भर होनी की बजाए तुद से भी कुछ काम करें इससे बोड़ी सब्सक्राइब रहेंगी साथ की मानचिक तौर पर आप सवस्त रहेंगे रहन सेहन और सन्यमित खान पान ले इसके साथ समय समय पर रूटेंट चेकप करवाएं ताकि कोई बीमारी आपको छूड़ी ना सकी परियाप्त मात्रा में नेंद ले अमेरिका के योवा इस्टेप एक्सरसाइज के लिए समय की कमी को देखते हुए अध्यन में ये सलहा दी गई है कि कुछ मिनट के लिए ही सही और नियमित रूप से दोड़ बगाने की आदत जालनी चाहिए सोद करता कहते हैं कि सौष्ट का मतलग सिर्फ रोग मुक्त होना नहीं है बलकि पूरी तरह से फिट होना भी है फिट रहने के लिए संतुलित आहार लेना जरूरी है संतुलित आहार यानि आपके खान पान में सूपाची सबजी दाले दूद दही उचित मात्रा में सामिल इसके लिए फूड पायरामीड का अनुसरु करना होगा खुद को प्रकृति के साथ जोड़े शुर्योद के समय को के योग करें परति दिप 10-20 मिनट डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइंज करें काम के साथ साथ सरीर को आराम देना भी जरूरी होता है खुद को रिलेक्स रखने के लिए चुटकुले पड़ें ठाके लगा कर हासे इससे आप तन मन से फिट रहेंगे सवच्ता अपनाने से व्यक्ति रोग मुक्त रहता है एजा पेचेज टाइफाइड जैसी बीमार या हाईजीन का फ्याल नहीं रखने के कार्ण को दिए अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोटर, पीजियो एजिटर, कैमरा मैं या फिर स्क्रिप्ट राइटर तो हम इस संपल्स करें कर दो हम इस संपल्स करें